बिस्मिल्ला रोहमार रोहीम, माई देर स्टुडेंट्स, आइए, अब हम यूनिट नमबर सेविन शुरू करते हैं, इसके आंसर क्वेस्टिन, लेट स्टार्ट, लिटल बाई लिटल, वन वाक्स फार, थोड़ा थोड़ा करके इंसान दूर तक चला जाता है, लिटल बाई और साफ क्या हैं, दर राइटर इस आवेरी वाइज, इंटलिजेंट, अंबिश्यूस, एंड हार्ड वर्किंग परसन, मुसनफ बहुत अक्लमंद, जहीन, पुर अजम, और मेहनती इंसान है, वो मुक्तलिप अंदास से सोचता और अमल करता है, Q2, How has the writer spent his summer vacation, मुसनफ ने गर्मियों की ततिलात कैसे गुजारी, He did different in his summer vacation, उसने गर्मियों की ततिलात में मुक्तलिप नौक्रिया की, What has he gained from his summer job, experiences, इसने गर्मियों की ततिलात में काम करके क्या हासल किया, This helped him financially and made him understand importance of independence and responsibility, इससे माली तौर पर मदद मिली, financially माली तौर पर, आजादी मिली और जिमादारी की एहमियत का एहसास हुआ, Independence, अजादी, जिमादारी, understand, importance, एहमियत, जिमादारी, responsibility, importance, एहमियत, understand, समझने का एहसास हुआ, Question number four, how are these experiences helpful to him in future, तज़र बात मुस्तक्बिल में इसके किस तरह मददगार हैं, These experience made him ready to face challenges of future eagerly, confidently and bravely, इन तज़र बात ने, इसे खुशी से, हुद एत्मादी से और बहादरी से, मुस्तक्बिल के कठन बहरानों का सामना करने के लिए तियार कर दिया, Challenges बहरान, future, मुस्तक्बिल, confidently, पुर एत्मादी से, bravely, बहादरी से, Question number five है, और आफरी question है, What kind of student is the writer, which of his qualities impress you, The writer is a very wise, intelligent, and ambitious, and hardworking person, He thinks differently and acts, all of the qualities impressed me very much, मुस्तक्बिल, बहुत अकलमान, जहीन, पुर अजम और महनते इन्सान है, वो मुक्तलिफ अंदाज से सोचता और अमल करता है, इसके तमाम خصوصियात ने मुझे बहुत मतासर किया है, तो इन पांचो question को आप याद करें, और फिर लिखके चेक करें, थैंक्यू, खुदा हाफिस,